सबी प्यारे किसान भाइओ को मेरा नमसकार किसान भाइओ, इस वीडियो मैं आपको बताऊंगा, आज का जो अलू का ताज़ा भाओं के बारे में, जैसे कि आज आपको पता है, किसान भाइओ, फरुखावाद कानपू, झिबेराबू, नवीगन जिल्हाबाद बना जैसी मं मंडियों का महाल आज 6achesन्बडी 2021 किसको कैसा देखने को मिला है तो चलिए किसान भायोव वीडियो को शुरू करते हैं और वीडियो को से पहले अगर तक आपने अभी तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारी चैनल को जडूर सुआप करेंтеОल ताकि- किसान भायो जब मैं अगली वीडियो अप्लोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके पहुंच सके तो चलिए अब हम आपको इस वीडियो में सारी जनकारियों के साथ पताएंगे कि आज इन बड़ी मंडियों का महल कैसा देखने को मिला है तो किसान भायो बात करते हैं 401 रुपए से लेकर 501 रुपए तक के जो भाव में बिग चुका है अगर किसान भायो नवी गंज की बात करें तो यहाँ पर सफेद आलू 401 रुपए से लेकर 501 रुपए तक के भाव में और जो लालालू है 501 रुपए से लेकर 508 रुपए तक के भाव में बिग चुका ह अगर किसान भाई इलहावाद बंडी की बात करें तो यहां पर किसान भाई एक हजाब पेसे लेकर बाराः सुपच्यों और पच्छी सु growपर तक के भाँ में प्रतिय कंटल के साफ़ से जो आलु है ऐलहावाद मंदी में देखने को मिला ँपर लेकर 13 उर्पय तक के बीच में जो आलू है वो बणारश मंदी में देखने को मिला है उही पर अगर कानपूर मंदी की वाया क्यसान वाइब कानपूर मंदी में तो जो आलू है वो मनके साथ से खरीदा जाता है सपेद आलू 350 सु पॉचास रुपचास लfore्पेत के बहुए में खरीदा गया है और लालाल engag लेकर 501 के बहुए कि बहुए और फरूखावाद मंदी unto चारी संव व本व तक पसके बहुं में लालाम यए 450 रुपए से लेकर 521 रुपए तक के भाव में देखा हुआ है फरुखावाद मंडी में किसान बावी यह बड़ी अपडेट है और यह बड़ी अपडेट हमारे पस अभी अभी अपडेट हो कर आई है